अल्यार रह्मान रहीम, शुरु अल्ला के नाम से जो बड़ा महरबान नहायत रह्म करने वाला है, मेरे तमाम मुहतरम तालिब इलमौर उनके वाले देन को मेरी तरफ से, असलाम लेकुम, मैं उमीद करती हूँ, आप सब खेरियत से होंगे, लेट मी इंट्रड्यूस मैसेल्फ, मेरा नाम है सम्रा है और मैं आपकी मैट्स की टीचर हूँ, आज को मेरा टोपिक है, वो है, कॉंसेप्ट ओफ बिग एंड स्मॉल तिंग्स, यानि के छोटी और बड़ी चीजों में फरक उसका कॉंसेप्ट क्या होता है, वो मैं आज आप को बताऊँगी, let's see कर य एक कोंशेप्ट होता कि है, as you see, एक तरफ एक बस है और एक तरफ एक कार है, तो जो बस है हमारी, वो क्या है? बड़ी है, as compared to कार, कार श्मॉल है और जो बस है, वो बिग है, यानि के बड़ी है, और जो कार है, वह small है as compared to bus car is small यानि कि car जो है उसका size छोटा है bus के लिहास से okay students next example लोगी हमारे पास ये है monkey यह जो small वाला एक monkey है और एक big है यह size में small है as compared to this one यह हमारे पास big है और यह क्या है हमारे पास छोटा है और यह हमारे पास क्या है बड़ा है next example लेखते हैं yummy apple कितना प्यारा लग रहा है ना बच्चो अब आप देख सकते हैं कि एक साइट पे जो हमारे पास है वो big apple है दूसरी साइट पे हमारे पास small apple है अना बच्चो एक यह हमारे पास big है और यह apple हमारे पास small है चुट एपल है यह big apple है और यह small apple है अब आपने मुझे बताना है कि big object कौन सा है यह burger में देखें कि big कौन सा है और small कौन सा है करेक्ट हमारे पास big object यह वाला है अब नीचे वाली ice cream में देखें कि big object कौन सा है हमारे पास exactly हमारे पास big object यह वाला है अब नीचे cupcakes में देखें big object कौन सा है करेक्ट यह वाला कौन सा object हमारे पास यह हमारे पास small है यह हमारे पास big है this is small and this is big यह बड़ा है और यह चोटा है यह ice cream कौन में जो ice cream है वो बड़ी है और यह कौन चोटी है यह बर्गर बड़ा है और यह बर्गर चोटा है अब नेक्स जो example है वो यह है who is small and who is big this man is big and this boy is small this flower is big and this one is small यह फूल बड़ा है और साथ वाला उसका है वो चोटा है नाश्पती बड़ी है और के वाली चोटी है अब फाइर ब्रिगेड वाली जो बस है वो बड़ी है और कार जो हमारे पास है वो size में चोटी है I hope आपको मेरी समझाई होगी अब आपने अपनी बुक में जो small and big वाली एक्टिविटी है वो solve कर लेनी है वो मैं आपसे इंशाला सुनूंगी कल अब दे मुझे इजाज़त अपना ख्यार रखेगा अलाहाफिज